Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है UPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए उसको डिस्कस करते हैं। हमारे एनालिसिस का पहला सेक्शन ये रहता है कि सबसे पहले हम डेली के बेसिस पर ओवरऑल न्यूज़पेपर का ओवरव्यू आपको दे देते हैं। यहाँ पर सबसे पहले है स्पुतनिक जो वी शॉट्स हैं, रशिया की जो वैक्सीन है आ, उसकी वो अवेलेबल हो जाएगी भारत में नेक्स्ट वीक से, ऐसा सरकार ने कहा है। अप्रूवल भी दे दी गई है, राइट। किसने दी है वो UPSC प्रीलिम्स के बेसिस पर देखेंगे। वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर हैं जगदीप धनखड़ जी, ममता बनर्जी ने उन्होंने ये बोला है कि अभी उन्होंने violative of long standing norms of procedure को वायलेट किया। अब ये क्या है उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे UPSC मेंस के बेसिस पर, राइट। वही है कंजेशन इन प्रिजनर, प्रिजन में बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड प्रिजनर्स हैं, उसके बारे में उसकी रिपोर्ट पढ़ेंगे 2019-2020 की। कम्युनिटी किचन्स क्या होते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने क्यों दिल्ली गवर्नमेंट से बोला कि आप मील सेंटर ओपन कीजिए। प्लाज्मा डोनेशन क्या होता है, एक प्लाज्मा कौन से कलर का होता है, ये डिटेल में डिस्कस करेंगे। economics के बेसिस पे एक एडिटोरियल पब्लिश हुआ है, तो यहाँ पर जितने भी की पॉइंट हैं, चाहे इन्फ्लेशन भारत में कैसे महंगाई मापी जाती है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है, PMI purchasing manager index survey क्या है, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद यूनाइटेड नेशन का डिसअपीयरेंस ये क्या होता है, ठीक है, मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देना चाहिए, ये पढ़ेंगे। प्रीलिम्स का पेपर आप सबको कल भी मैंने अपडेट दे दिया था, 10 अक्टूबर हो चुकी है इसकी डेट, ठीक है। अब 27 जून को नहीं होगा, 10 अक्टूबर को होगा। जीएसटी काउंसिल क्या होती है इसको डिस्कस करेंगे। अभी भी केसेस बढ़ते जा रहे हैं डेली के बेसिस पर। इसराइल और पैलेस्टाइन का कल हमने डिटेल में 15 मिनट का लेक्चर एक ही उसमें लिया गया होगा, आज इसको सिर्फ 2 मिनट में मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा, राइट, जिसको देखना है कंप्लीट। एफसीआरए नॉर्म्स क्या होता है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट क्या है, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, राइट। ट्रिप्स वगैरह तो हम डेली के बेसिस पर करते हैं, इसके बेसिस पर आंसर राइटिंग भी हो चुकी है। बट आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या है, टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है pr publication या at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ डेली के बेसिस पर जो फ्री ग्रुप होता है, यहाँ पर हम UPSC मेंस क्वेश्चन दे देते हैं, यानी कि फ्री में आपकी एक UPSC की तैयारी, मेंस की तैयारी हो जाती है। और दूसरा ये है कि यहाँ पर आंसर राइटिंग भी हम सेंड करते रहते हैं, जिसको अच्छे से देखना है आपको कि किस तरह से एक आंसर लिखा जाता है। जिसको नहीं पता, pr publication के पेड प्लान्स में हैवी डिस्काउंट है, सिक्सटीन्थ मई तक ही ये ऑफर है, सोलह मई तक ही आपको ये ऑफर मिलेगा। yearly प्लान जो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का था, यानी कि फाइव हंड्रेड का, वो सिर्फ थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का अवेल कर पाएंगे। पूरे एक साल तक आपको हिंदू के नोट्स मिलेंगे, daily answer writing, NCERT six to twelfth notes, phone guidance. But अगर आप एनसीईआरटी को रिवाइज़ करना चाहते हैं, रिवाइज नहीं हो पा रही है, तो एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज हमने फ्रेम किया, सभी सब्जेक्ट आपको मिलेंगे, history, geography, polity, economics, chapter wise test होंगे डिटेल सॉल्यूशन के साथ। और UPSC CSAT जो प्रीलिम्स में सेकंड पेपर होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि 50% से ज़्यादा बच्चों की जो कट ऑफ होती है 66 मार्क्स UPSC CSAT में क्लियर नहीं होती, तो इसको इसी तरीके से फ्रेम किया गया है कि ऑलरेडी आप इसमें अच्छा मार्क्स गेन कर पाओ। अगर आप ये तीनों plan, yearly plan, NCERT test series ये एक साथ लेते हैं तो सिर्फ सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का अवेल कर पाएंगे। टेस्ट सीरीज और CSAT ये आपको लाइफ टाइम मिलेंगे। लेना कैसे है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेव नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, जहाँ पर टेस्ट सीरीज है, CSAT है, yearly plan है, सभी एक साथ आपको मिल जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। फिर सबसे पहले स्पुतनिक वी वैक्सीन जो है डेवलप्ड की गई है Gamaleya national centre of Russia ने, और भारत को अवेलेबल हो जाएगी ये अर्ली नेक्स्ट वीक तक, ठीक है। और जनरली यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अभी हम दूसरे फॉरेन जो वैक्सीन है उस पर भी आ, काम कर रहे हैं, जैसे आप इसको स्पुतनिक वी बोले, फाइव बोले, ठीक है, दो के बेसिस पर इसको प्रोनाउंस किया जाता है। और दूसरी जो फॉरेन वैक्सीन है मैन्युफैक्चरर है, जैसे मॉडर्ना है, फाइज़र है, ठीक है, जॉनसन एंड जॉनसन है, इनको भी हम अपनी इमरजेंसी यूज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। अब बात ये आती है कि यार भारत का तो कोरोना वायरस अलग होगा, उसका वेरिएंट, कौन-कौन सी वैक्सीन जो होंगी वो हमको लगानी चाहिए, ये कैसे पता चलेगा? उसके लिए हमारी एक टॉप मोस्ट पर लेवल पे एक बॉडी काम करती है, उसका नाम है drug controller general of India, DCGI। अब यही हमको बताना है, बताती है कि रशिया की हमें वैक्सीन लगानी चाहिए या नहीं, और लगानी चाहिए तो कितनी लगानी चाहिए, ठीक है। इनिशियल में 216 करोड़ जो वैक्सीन है वो भारत को अवेलेबल हो जाएगी अगस्त से दिसंबर तक, ठीक है, ऐसा बोला गया है। तो जो इसको अप्रूव करने वाली है, चाहे कोई भी फॉरेन की वैक्सीन है ना, भारत के लिए किस तरह से सही होगी वो DCGI ही बताती है। तो इसको जल्दी जल्दी हम कर लेते हैं। तो drug controller general of India है, UPSC प्रीलिम 2021 में पूछा जा सकता है। ये किसके अंदर काम करते हैं? CDSCO, central drug standard controller organisation के अंदर। जनरली ये एक ऐसी बॉडी है जो लाइसेंस अप्रूवल के लिए रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि अगर कोई भी ऐसी दवा बनाई जा रही है जिसमें ब्लड से related, blood product, vaccine, fluid से, मतलब कोई भी ऐसी वैक्सीन जो आपके ब्लड में जाएगी उससे जुड़े हुए लाइसेंस को DCGI ही अप्रूव करती है। दूसरा, भारत में किस तरह से दवाइयाँ बनाई जा रही हैं, किस तरह से दूसरी देशों से दवाइयाँ मंगाई जा रही हैं, किस तरह से दूसरे देशों को दवाई दी जा रही हैं, इन सब की भी गाइडलाइंस जो प्रॉपर स्टैंडर्ड क्वालिटी होती है वो DCGI ही चेक करता है, नेशनल स्टैंडर्ड को इम्प्लीमेंट करता है। ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट भी ये देखता है। दूसरा, ये दूसरे इंस्टीट्यूशन लेबोरेटरीज को ट्रेनिंग भी देता है। ना अभी आप सबको पता है जब इलेक्शन जीतने के बाद टीएमसी की जो ममता बनर्जी है उनकी पार्टी जीती, तो बहुत सारी ऐसी न्यूज़ आई कि यार बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स को मारा जा रहा है, ऐसी कुछ न्यूज़ आई कि बीजेपी वर्कर्स को मारा जा रहा है, ठीक है, सेक्सुअल असॉल्ट के भी केसेस की बहुत जो वीडियो थी वो फेक भी थी, बहुत सारी वीडियो रियल भी थी, राइट। तो अब इस पर क्या हुआ, वेस्ट बंगाल के जो गवर्नर हैं जगदीप धनखड़ गए, वो उन एरिया में गए जहाँ पर area visited affected by post election, मतलब ऐसे एरिया जहाँ पर वायलेंस हुआ वहाँ पर वो विजिट किए गए, ठीक है। Ignoring chief minister Mamata Banerjee disapproval.
ठीक है, उनने अप्रूवल भी नहीं दिया था, फिर भी वो वहाँ पर गए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि ये यूनिलैटरल प्रोसीडिंग है गवर्नर के द्वारा और इसको हम कहेंगे long standing norms of procedure. अगर आप देखोगे ना गवर्नर के, अगर गवर्नर की फंक्शनिंग की कभी भी बात करोगे तो उनकी फंक्शनिंग में कभी ये नहीं आता कि आप गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करो। इससे पहले भी जो गवर्नर रहे हैं ना, इससे पहले भी क्या करते थे वो यूनिवर्सिटी जाके जो है ये यूनिवर्सिटी अच्छा काम नहीं कर रही, उसको क्रिटिसाइज़ करना, ठीक है। दूसरा अगर बात करें जो डे टू डे विजिट होता है वो एक गवर्नर नहीं करता। सबसे राष्ट्रपति जाएंगे क्या कहीं पर किसी ऐसी एरिया पर? नहीं, उनका डे टू डे फंक्शन नहीं होता, वो लेजिस्लेचर का होता है। मतलब जिसको आपने, ये तो अपॉइंटेड होते हैं ना, सेंटर के द्वारा अपॉइंटेड रहते हैं ये तो गवर्नर। तो जो लेजिस्लेचर है जिनको चुना गया है उनका काम रहता है कि आप ऐसी जगह पे जाओ, ठीक है। तो कहने का मतलब उनका जो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन है ही नहीं, तो इसलिए चीफ मिनिस्टर ने बोला कि ये violative long standing norms of procedure है। उसके बाद ये भी क्लेम करती है वेस्ट बंगाल की जो सरकार है, उन्होंने बोला कि वेस्ट बंगाल जो गवर्नर है वो acting according to script provided to him by Modi and Shah, मतलब इस तरह से उन पर क्लेम लगाए गए। बट एक्चुअल में क्या आप सबको पता ही है, तो नॉर्मल सी चीज़ें हैं, ठीक है। एक पॉलिटिशियन जाता है विजिट करने, आ, उनकी फैमिली में विजिट करने की क्या हुआ, आ, उनसे पूछना, हालचाल पूछना, एक अगर मैं बात करूंगा एक गवर्नर के फंक्शनिंग के अंदर नहीं आता कि डेली के बेसिस पर आप विजिट करो, राइट। अगर सरकार उनको बता देती है उस सरकार, तो वो विजिट कर सकते हैं, बट बिना सरकार के अप्रूवल के वो विजिट करते हैं तो वो एक तरह से प्रोसीजर का वायलेशन है, ठीक है, ओके। ना अब बात आती है UPSC मेंस की कि यार एक गवर्नर के पास क्या संविधान ने कोई पावर दी है, दी है तो कौन सी है वो, ठीक है, उसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। नाउ सबसे पहले आपको बता दूं डिस्क्रिशनर ऑफ गवर्नर, मतलब गवर्नर अपने बेसिस पर कौन-कौन से काम कर सकते हैं वो बताता हूं। एक तो संविधान ने क्या दिया है, एक सिचुएशनल क्या होता है। सबसे पहले संविधान के गवर्नर अपनी डिस्क्रिप्शन पर काम करता है दो तरीके से, एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल, एक सिचुएशनल। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल को जान लेते हैं कि संविधान में कौन कौन सी ऐसी पावर दी गई हैं जिसमें गवर्नर बिना पूछे काम कर सकता है लेजिस्लेचर से। Governor of state can act as a constitutional discretion in the following instances. पहला, when they have to reserve the bill for consideration of president of India, governor can decide on their own without the advice of council of minister. सबसे पहले अगर मान के चलो किसी राज्य में अगर बिल पास हुआ, अगर गवर्नर को लगता है ये नेशनल सिक्योरिटी या किसी से भी रिलेटेड है, तो वो प्रेसिडेंट को उसको कंसिडर करने के लिए रख सकता है बिना पूछे, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से। When he has to recommend for the president rule in the state, अगर वो चाहता है कि राष्ट्रपति शासन लगे तो वो रिकमेंड कर सकता है, बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के परमिशन से ये चीज़ें कर सकता है। When he is given an additional charge at administration of union territory, तो अगर उसको यूनियन टेरिटरी के चार्ज दे दिए जाए तो वो खुद के डिस्क्रिप्शन में काम करता है। When he has to determine the amount payable by the government of Assam, Meghalaya, Tripura. अब ये नॉर्थ ईस्ट के कुछ राज्य होते हैं ना, ऑटोनोमस ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में भी इसका पूरा रोल रहता है, ठीक है। When he calls up the chief minister to seek information regarding administrative and legislative affairs, ये सब जो मैंने अभी बताया ये कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिप्शन है। क्या ये प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं? यस। क्या ये मेंस में पूछे जा सकते हैं? यस। ठीक है, ये तो अच्छे से ही पॉइंट याद रखना गवर्नर के बारे में और प्रेसिडेंट के बारे में तो होते हैं। सिचुएशनल मतलब कहीं पर ऐसी सिचुएशन अराइज होती है जहां पर गवर्नमेंट जो गवर्नर है फिर अपनी सिचुएशन के बेसिस पे काम करते हैं, अपने डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे। पहला, जब उनको किसी एक सीएम को अपॉइंट करना पड़ता है, जब after no party has clear majority, अगर चुनाव हो गए सपोज और किसी भी पार्टी के पास एक क्लियर मेजोरिटी नहीं है, और या दूसरी सिचुएशन यह हो सकती है कि अगर मस्त पार्टी चल रही है पर चीफ मिनिस्टर की डेथ हो जाती है तो वो सीएम को अपॉइंट करने में उनकी खुद की डिस्क्रिप्शन होती है। When he dismiss the council of minister, मान के चलो स्टेट ने संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं करा तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डिसमिस हो जाते हैं। To prove confidence in the state legislative assembly, ठीक है। अगर जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली अपने कॉन्फिडेंस मतलब अपनी मेजोरिटी वोटिंग प्रूव नहीं कर पाई तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को डिसमिस कर देता है, ठीक है। दूसरा, the other situation where the governor though has consult the council of minister but finally act as his own discretion, मतलब कुछ ऐसी सिचुएशन भी होती है, पूछता तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से है बट फाइनली अपने ही मन की करता है। कब? When he has to establish separate development board for Vidarbha या मराठावाड़ा के लिए अगर सेपरेट डेवलपमेंट बोर्ड को इस्टेब्लिश करना हो, मतलब कुछ प्रोविजन लिखे गए हैं, ठीक है, कुछ कुछ पर्टिकुलर एरिया में, जैसे नागालैंड का एरिया और दूसरे। क्या एक राज्य में दो या दो से अधिक राज्यों के सिमिलर गवर्नर हो सकते हैं? आप कहोगे यस, मैं भी कहूँगा यस, पर मैं आपसे पूछूंगा कौन से अमेंडमेंट में ये किया गया। तो there can be the same governor for two or more state as provided by seventh constitutional amendment act. ये चीज़ याद रखना, सातवां संवैधानिक जो संशोधन है 1956 का, उसमें ये बोला गया है कि दो राज्यों के सेम गवर्नर हो सकते हैं। तो दो राज्यों के सेम गवर्नर हो सकते हैं ये तो सबको पता है, बट कौन सा अमेंडमेंट में ये किया गया, राइट। नाउ यहाँ पर ये बोला जाता है बेंच सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग होती है, वो सबसे ज़्यादा बड़ा जो मुद्दा अभी उठा रहे हैं क्योंकि सेकेंड वेव शुरू हो चुकी है, लॉकडाउन भी है, तो जो प्रिजन है उनमें बहुत ज़्यादा प्रिजनर्स हैं जो कि होने नहीं चाहिए। तो यहाँ पर ये वही बोल रहा है अलार्मिंग कंजेशन इन प्रिजनर, और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का कुछ डाटा दिया गया है कि कितने लोग जेल में हैं, ठीक है, और कितने लोगों का ट्रायल नहीं हुआ। ट्रायल का मतलब क्या होता है कि पुलिस ने उसको अरेस्ट तो कर लिया बट कोर्ट तक नहीं पहुंचा है वो, ठीक है।
तो कल मैंने एक प्रीलिम्स के लिए एक रिपोर्ट बताई थी, प्रिजनर स्टैटिक्स इंडिया रिपोर्ट 2019-2020, तो इसी को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। आ, इंडिया की जो ओवर क्राउडेड है, अंडर स्टाफ्ड है, ऐसा एनसीआरबी के रिपोर्ट में बोला है। एनसीआरबी की रिपोर्ट क्या है, उन्होंने ये भी बोला कि most of prisoner under trial हैं, सत्तर प्रतिशत ऐसे हैं जिन्होंने कक्षा दसवीं तक नहीं पढ़ा। मतलब इससे एक कंक्लूजन निकलता है अशिक्षित लोग ज़्यादा क्राइम कर सकते हैं, ठीक है, उनकी प्रोबेबिलिटी है। ऐसी रिपोर्ट दी एनसीआरबी ने। एनसीआरबी क्या होता है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, ठीक है। आ, कल एक कमेंट में पढ़ रहा था सर एनसीआरबी के बारे में पढ़ाइए, इसके बाद बताता हूँ, ठीक है, एनसीआरबी के बारे में भी बता देता हूँ आपको। बट उनका डाटा जो है प्रिजनर से रिलेटेड उसको देखते हैं। तो इस रिपोर्ट में तीन चीज़ों के बारे में मेंशन किया है, एक तो जेलों के बारे में, कैदियों के बारे में और इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। एक एक करके सब पढ़ते हैं। सबसे पहले टोटल जेल कितनी है हमारे देश में, तेरह सौ उनचालीस दो हज़ार अठारह के बेसिस पे, बट तेरह सौ पचास हो गई हैं दो हज़ार उन्नीस के बेसिस पे, तो जेलों की संख्या बढ़ी है। हमें तीन ऐसे राज्य देखने हैं सबसे ज़्यादा जेल कहाँ पर है। सबसे ज़्यादा जेल राजस्थान में, ये चीज़ याद रखो, एक सौ चौवालीस जेलें हैं, फिर तमिलनाडु में एक सौ इकतालीस, फिर मध्य प्रदेश में एक सौ इकतीस जेलें हैं, राइट। दूसरा कन्विक्शन के बारे में बात करते हैं, मतलब चार सौ लोग ऐसे हैं जिनको कैपिटल पनिशमेंट मिली हुई है दो हज़ार उन्नीस में, और कुछ डेढ़ लाख लोग ऐसे हैं जो प्रिजनर्स हैं जिनको लाइफ इम्प्रिजमेंट मिला हुआ है। अंडर ट्रायल, ये सबसे बड़ा जो डाटा मैं आपको बता रहा हूँ, सिक्सटी सेवन परसेंट ऐसे लोग हैं अंडर ट्रायल्स हैं। अंडर ट्रायल मतलब क्या होता है यार, कि आपको जेल में डाल दिया गया है, एक्स पर्सन को जेल में डाल दिया गया है और आपसे क्या बोला, आपका मतलब कोर्ट तक पेशी ही नहीं हो रही है। तो सोचो आपको अगर दो या तीन महीने में भी छोड़ दिया जाना होगा, आपको कोर्ट ही नहीं लग गया होगा, तो आप एक साल तक जेल में ही रहेंगे। इसी वजह से क्राउडेड ये रह रही है। वहीं यूके में इसका परसेंटेज ग्यारह है, यूएस में बीस है, फ्रांस में उनतीस है। ओवर क्राउडिंग बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, टू थर्ड इनमेट्स अंडर ट्रायल्स हैं। एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा आता है। अगर देखोगे दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में, अब ओवर क्राउडिंग की वजह से सरकार को भी लॉस है, छः सौ इक्यासी करोड़ रुपए पिछले वर्ष खर्चा आया था, ठीक है। चार लाख ऐसे लिटरेसी प्रोफाइल ऐसी है कि यार कक्षा दसवीं उन्होंने पढ़ी ही नहीं है। मतलब इससे डायरेक्टली कंक्लूजन ये है कि यार क्यों जो अशिक्षित देश में आ, या ऐसे राज्य में क्राइम्स बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वहाँ पर उनको शिक्षा नहीं मिली रहती है, ठीक है। उसके साथ साथ एनसीआरबी को भी हम पढ़ लेते हैं। देखिए एक पेड ग्रुप का ये फ़ायदा है, अगर मैंने आपको पेड ग्रुप में ऐड किया, अगर सब लोग ये ट्राई कर लेना, अगर आपको सपोज कोई ढूंढना है, ठीक है, आप गूगल पे ढूंढ नहीं पा रहे बट हमने वो करवाया होगा, आप क्या करो, जैसे एनसीआरबी अभी आ, आप सर्च करोगे तो एनसीआरबी आपने टेलीग्राम में सर्च किया, ओपन में ही, ठीक है, पब्लिक में ही सर्च करना। अगर आप पेड यूज़र होंगे तो आपको पूरे एक साल तक ये बेनिफिट मिलेगा। सिर्फ एनसीआरबी आपने टाइप किया ना तो ये आपको एनसीआरबी मिल जाएगा। जैसे ही आप इसमें क्लिक करोगे तो एनसीआरबी पूरा मिल जाएगा। तो इसको मैं चलिए सेंड भी कर देता हूँ।
इसमें प्राइवेट करंट नोट्स में, ठीक है। तो इसको सेंड कर दिया, तो अब ये जैसे बस आप सब लोगों को ये मिल भी गया होगा, ठीक है। अभी नोटिफिकेशन आया होगा सिक्स फिफ्टी एट में, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। यही है, सिंपल सा मेथड है यार, आपको टेलीग्राम में इसी तरह से नोट्स मिलते हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो क्या होता है, UPSC प्रीलिम, सबसे पहले इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, उन्नीस सौ छियासी में बना है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरह ये काम करता है। जनरली इसकी जो रिकमेंडेशन की बात की गई थी नेशनल पुलिस कमीशन ने की गई थी, और इसका मेजर काम है कि यार ऑल ओवर में जितनी भी क्राइम रिपोर्ट होती हैं उसको आप अच्छे से एनालाइज करो, मॉनिटर करो, फिर पब्लिश करो। उन्नीस सौ तिरपन से ये पब्लिश करते आ रहा है और अभी तक भी ये करेगा और आगे भी ये करेगा, और इनकी ही रिपोर्ट से हम बेटर कंडीशन बना सकते हैं, चाहे लॉ रिफॉर्म्स करने हो, पुलिस रिफॉर्म्स करने हो, प्रिजनर रिफॉर्म करने हो, कोई भी रिफॉर्म करना हो या क्राइम से रिलेटेड कोई भी चीज़ें होती हैं, इनके रिपोर्ट के बेसिस पर ही सुधारी जाती हैं। नाउ अभी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है दिल्ली सरकार को कि आप यार मील सेंटर ओपन कर दीजिए। सिर्फ दिल्ली को ही नहीं बोला बल्कि उत्तर प्रदेश, हरियाणा को भी बोला आप कम्युनिटी किचन्स खोलिए। ऐसा क्यों? लॉकडाउन लगा है, कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है, लोगों की इनकम, अजीम जी प्रेम जी जो फाउंडेशन है उनकी रिपोर्ट ये कहती है कि छब्बीस प्रतिशत ऐसे हैं रूरल एरिया में जिनके इनकम नहीं है, तीस प्रतिशत अर्बन एरियाज़ में बिल्कुल भी इनकम वो कमा नहीं रहे हैं। सोचो लॉकडाउन की वजह से। तो अब चलिए माइग्रेंट वर्कर की बात करते हैं। फर्स्ट वेव में माइग्रेंट वर्कर को कितना ज़्यादा देखने को मिला इशू। कल तो हमने आंसर राइटिंग करी नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ कोविड नाइन्टीन, जिसने नहीं देखी आंसर राइटिंग देख लो आप। तो सभी ने बताया है कम्युनिटी किचन। अब कम्युनिटी किचन्स होते क्या हैं मैं कैसे समझाऊंगा आप लोगों को, उसके लिए हम ऑलरेडी एक आंसर राइटिंग कर चुके हैं, तो मैं अपने नोट्स के बेसिस पर इसको समझाऊंगा आपको। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, एक टर्म बता रहा हूं, हंगर, भुखमरी, मेल न्यूट्रिशन, जो आपको पोषण अच्छे से नहीं मिलता भारत में, चाहे उसका सॉल्यूशन हो या कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन में उसका सॉल्यूशन है, वो एक ही करता धरता है, वो है कम्युनिटी किचन। सबसे पहले मैं आपको नॉर्मल सी बारे में बता देता हूँ, कम्युनिटी किचन्स कॉम्बैट कर सकता है हंगर और मेल न्यूट्रिशन को। क्या संविधान में कुछ मेंशन है कि यार हमें खाना मिलना ही चाहिए? Yes, right to food is inherent to life with dignity, article इक्कीस में है, और फंडामेंटल राइट टू लाइफ है, पर्सनल लिबर्टी है। उसके साथ साथ डीपीएसपी आर्टिकल सैंतालीस में भी राज्यों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि हमें न्यूट्रिशन, पोषण मिले। दूसरा, अट्ठाईस नवंबर 2020 को ही ये हमने अपडेट किया है, इंडिया की रैंक चौरानबे है एक सौ सात कंट्रीज़ में, जो नया ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 थी। उससे पहले अगर बारे में बात करूं 2019 में 102वीं रैंक थी और अभी 107, 19 में 117 कंट्री को लिया गया था, बट 2020 का ग्लोबल हंगर इंडेक्स। और दूसरी ये खास बात है हमारे नोट्स में कि हम उसी नोट्स में अपडेट करते रहते हैं ताकि आपको अलग-अलग ना पढ़ना पड़े। तो देखो ये पुरानी रिपोर्ट है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 की। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में चौरानबे इसके रैंक है, जो कि बहुत कम है, ठीक है, मतलब बहुत कम है, मतलब वर्स्ट सिचुएशन है, अभी पोषण मिल ही नहीं रहा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो रिपोर्ट है वो पब्लिश कौन करता है ये भी लिखा है, कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर लाइफ, ठीक है। ये सबसे पहले 2006 में पब्लिश हुई थी और हर वर्ष अक्टूबर में पब्लिश होती है और ये फिफ्थ एडिशन था 2020 का। तो चलिए, मेल न्यूट्रिशन होता क्यों है? मोनोकल्चर एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, एक तरीके की ही फसल उगाना, फूड पैटर्न चाउमीन मोमो आप खा ले रहे हो, गरीबी, सैनिटेशन स्वच्छता नहीं है, माइग्रेशन एक और रीज़न है। इन सब का करता धरता है कम्युनिटी किचन। आज ये मेंशन था इसलिए हमने हंगर मेल न्यूट्रिशन भी करा दिया, तो एक्स्ट्रा आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। कम्युनिटी किचन्स एक तरह से बहुत सिंपल है, या तो ये कोई एनजीओ चला सकती है या सरकार या राज्य सरकार ये चला सकती है। इसमें क्या होता है, कम्युनिटी किचन में क्या होता है, बहुत सारे जो लोग हैं अपनी स्वेच्छा के हिसाब से मिलते हैं या सरकार उनको अपॉइंट करती है, और कुछ लोग क्या होते हैं खाना बनाते हैं। अब community kitchen group are for everyone, जहाँ पर क्या होता है आप दो दो रुपए की एक पूरी प्लेट थाली खा सकते हो। कम्युनिटी किचन का एक बेसिक एग्जांपल बता देता हूँ जो ट्रेडिशनल तरीके से चलते रहता है। जैसे आप गुरुद्वारा भंडारा जाते हो ना, गुरुद्वारा पे जाते हो वहाँ तो फ्री में मिलता है। कम्युनिटी किचन्स का आप कह सकते हो सबसे एपेक्स बॉडी आप गुरुद्वारा को कह सकते हो। कितनी अच्छी बात है, आप जाओ खाना खाओ, ठीक है, वहाँ पर आप स्वेच्छा से काम भी कर सकते हो, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है यार, कॉन्सेप्ट हर एक देश राज्य का अलग है। जैसे तमिलनाडु में अम्मा ओनावगम चलता है, अन्नपूर्णा रसोई राजस्थान में चलती है, कर्नाटका में इंदिरा कैंटीन चलती है, उड़ीसा में आहार सेंटर चलते हैं। इसका मतलब बहुत सिंपल है कि लोग पार्टिसिपेट करते हैं, लोग आते हैं, खाना बनाते हैं और लोगों को भी खिलाते हैं, जनरली माइग्रेंट वर्कर को खिलाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है पोषण मिलेगा, फूड सेफ्टी इससे होगी, फूड सिस्टम बढ़ेगा, कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूस इससे घटेगा, न्यूट्रिशन जो है इम्प्रूव होगा। तो कम्युनिटी किचन्स बेस्ट प्रैक्टिस है अभी तक। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है डाटा कंसल्टेंट। अब डाटा कंसल्टेंट है क्या? ये एक वेबसाइट है, 26 ईयर ओल्ड डाटा कंसल्टेंट, जिसके सोशल मीडिया में थाउजेंड्स ऑफ फॉलोवर है। उन्होंने ये बोला कि यार कहीं ना कहीं अभी हमें ब्लड डोनेशन का चलाना चाहिए, जिसमें जो लोग रिकवर हो चुके हैं कोविड से उनका प्लाज्मा डोनेशन की बात करनी चाहिए। तो ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अगर सिविल सोसाइटी की कभी भी बात आती है तो डाटा कंसल्टेंट का नाम लिखिए, दूसरी सिविल सोसाइटी का नाम रखिए जो कोविड नाइन्टीन या लॉकडाउन में इतना अच्छा काम कर रहे हैं। इंडिविजुअल लेवल पे सोनू सूद, देखो कितने तगड़ा जो काम है इंडिविजुअल का। तो प्लाज्मा डोनेशन प्रोसेस काम कर रही है। प्लाज्मा होता क्या है वो बता देता हूँ। नाउ सबसे पहले क्वेश्चन एक ऐसा आ सकता है स्टेट पीसीएस में, प्लाज्मा कौन से कलर का होता है? तो येलो कलर का होता है, ठीक है।
ब्लड ब्लड प्लाज्मा एक येलोइश लिक्विड है, ब्लड का एक कंपोनेंट होता है जनरली। जो पूरा ब्लड है उसका कुछ पार्ट जो है प्लाज्मा का होता है। It is a liquid part of blood that carries the cell protein throughout the body. अगर आपकी बॉडी में प्रोटीन जा रहा है, आप अपनी बॉडी बना पा रहे हो तो वो प्लाज्मा की वजह से। और ब्लड का 55% जो है प्लाज्मा बनाता है। और प्लाज्मा ये रहता है कि यार अभी प्लाज्मा डोनेशन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो लोग रिकवर कर चुके हैं उनकी बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनती है और इसलिए प्लाज्मा डोनेट करना पड़ता है, जो कि जो पेशेंट सफ़र कर रहा है वो सही हो पाए। नाउ अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। और एडिटोरियल कल का ही घिसा पिटा एडिटोरियल है, कुछ नया नहीं दिया गया है, बस सिर्फ डाटा दिए गए हैं। और वही डाटा जो हम अपने नोट्स में इंक्लूड करते हैं कि रिटेल इन्फ्लेशन कौन पब्लिश करता है, एनएसओ, इंडस्ट्रियल आउटपुट, ये सब चीज़ें ही दी गई हैं। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक बढ़ रहा है और रिपोर्ट ये कहती है कि IIP index of industrial production इतना बड़ा है, मार्च में 22.4% हुआ था, मार्च 2022 में 18.7% तक गया। ठीक है, हालांकि लॉकडाउन आया है बट उतना ज़्यादा वर्स्ट इम्पैक्ट नहीं हुआ। स्टिल सेम सीपीआई देखने को मिलता है। Price gains in the meat और फिश में 16.7 परसेंट देखने को मिला। एग्स का, अंडों का भाव अलग चला है। Feds accelerated 100 basis point to 25 पर, आ, और पीएमआई सर्वे जो है अप्रैल का वो देखता है कि नए ऑर्डर देखने को मिले। ठीक है, मतलब एक तरह से रैंडम सी फैक्चुअल डिटेल दी गई है, बट रैंडम सी फैक्चुअल डिटेल में आप तो एक पीएमआई पढ़ना है, एक इन्फ्लेशन पढ़ना है, तो इसलिए मैं दो चीज़ें आपको अच्छे से पढ़वा देता हूँ ताकि आप कभी भी फैक्ट आए तो समझ पाओ। क्या इसके नोट्स बनाने हैं? नहीं। क्या इसको याद करना है? नहीं। क्या इन्फ्लेशन याद करना है? यस। क्या पीएमआई याद करना है? यस। भारत में महंगाई दो तरीके से मापी जाती है, डब्ल्यूपीआई। सबसे पहला है डब्ल्यूपीआई, ये पब्लिश करता है office of economic adviser, ministry of commerce and industry. और जनरली जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसका जो होता है वो सिर्फ गुड्स को कैलकुलेट करता है। सबसे बड़ा क्रिटिसाइज यही है, सर्विसेज को इंक्लूड नहीं करता। इसका बेस ईयर है 2011-2012, जो कि 2017 में किया था। बेस ईयर का मतलब 2011 में अगर किसी की कीमत सौ रुपये है और अभी चल रहा है 2021, उसी सेम की कीमत 200 है, तो मैं कहूँगा महंगाई सौ रुपये बढ़ी है। बट डब्ल्यूपीआई हम कैलकुलेट नहीं करते क्योंकि होलसेल के बेसिस पर इसमें इंफॉर्मेशन मिलती है। मतलब होलसेल का मतलब कभी आप थोक में ले जाते हो क्या कोई चीज़? नहीं ना, वो तो थोक विक्रेता ही ले जाते हैं। मतलब एक्चुअल में रिटेल आप इंडिविजुअल लेवल पर ये एक्यूरेसी नहीं दे पाता। दूसरी मेथड है सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। अब ये रिटेल बायर के बेसिस पर ली जाती है, ये गुड्स और सर्विसेज दोनों को ही आ, मध्य में लाता है। चार टाइप के सीपीआई हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, एग्रीकल्चर लेबरर के, रूरल लेबरर के लिए और रूरल अर्बन कॉम्बाइंड। सबसे पहले जो इनिशियल के तीन है ना, ये ये पब्लिश करता है labour bureau, ministry of labour, ठीक है। और जो रूरल अर्बन कॉम्बाइंड होता है वो सी एस ओ जो है कंपाइल करके देता है। बेस ईयर 2012 है इसका। और दूसरा एक और चीज़ बता देता हूँ जो 2020 के प्रीलिम्स में पूछी गई थी। देखो, चाहे सीपीआई हो या डब्ल्यूपीआई हो, कुछ चीज़ें उनको एलोकेट की जाती हैं। एक तो फूड का कितना वेटेज होगा, फ्यूल का और मैन्युफैक्चर्ड आइटम्स का। तो जो सीपीआई का वेटेज है वो 46% है फूड में और डब्ल्यूपीआई में 24% है। रिसेंट अपडेट क्या है, जो सीपीआई है इंडस्ट्रियल वर्कर का वो 2016 हो चुका है, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं वो हमने डिटेल में डिस्कस कर ली। 2014 में आरबीआई ने अडॉप्ट किया सीपीआई को as a measure of inflation, ठीक है। महंगाई हम इसी से मापते हैं। दूसरा purchasing manager index, general studies paper three growth and development में ये पूछा जा सकता है। परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का मतलब क्या है, एक चीज़ बता देता हूँ, ये सर्वे बेस्ड मेजर है, ठीक है। सर्वे बेस्ड मेजर है मतलब सिर्फ सर्वे लोगों से पूछा जाता है, सर्वे लिया जाता है बस, इसमें कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन या फॉर्मूला नहीं है। पीएमआई जीरो से लेकर सौ नंबर तक होता है। पचास से ज़्यादा अगर पीएमआई हो, अभी हमारे भारत देश का चल रहा है 55, ठीक है, पचास से ज़्यादा अगर पीएमआई हो तो हम कहेंगे पिछले महीने से अच्छा पीएमआई है, यानी कि जो इकोनॉमी है वो बढ़ रही है। पचास से कम है तो कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, पचास है तो कोई चेंज नहीं हुआ है। इसमें क्या होता है, कुछ पचास से साठ ही दुकानों पे जाया जाता है अलग-अलग और उनसे पूछा जाता है आपकी पिछले महीने की सेल अच्छी थी या इस महीने की सेल अच्छी है, तो उसके बेसिस पर सभी डाटा को कलेक्ट किया जाता है और फिर डिजिट में नंबर बताया जाता है। इसका पर्पज़ यही है कि यार जो करंट फ्यूचर बिजनेस कंडीशन कैसी रहेगी, ठीक है। हम किस आर्टिकल को नहीं पढ़ेंगे, इस आर्टिकल को बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, पॉलिटिकल वाला आर्टिकल है। दूसरा किस आर्टिकल को पढ़ेंगे ये, अब ये क्या है, crime of enforce disappearance. Article कुछ यहाँ से शुरू होता है। आर्टिकल देखिए कहाँ से शुरू होता है, यहाँ पर से कि यार एक फरवरी को 2021 में म्यांमार में मिलिट्री कूप हुआ और वहाँ के जो चुनी हुई सरकार है ऑंग सान सुई की, उस पार्टी को हटा दिया गया है, हाउस अरेस्ट कर दिया गया है, वो कहाँ है किसी को नहीं पता। और इस तरह से वहाँ के बहुत सारे लोगों को भी अगवा कर लिया गया है। पहला केस है म्यांमार का। तो उसके चलते हुए यूनाइटेड नेशन का वर्किंग ग्रुप एक काम करता है, इन्फोर्स और इनवॉलेंट्री डिसअपीयरेंस। वो रिपोर्ट पब्लिश करता है कि बहुत सारे जो फैमिली मेम्बर विक्टिम हैं उनकी तरफ से एक पिटीशन आई है कि बहुत सारे लोग हमारी फैमिली से मिल ही नहीं रहे हैं। पहला केस था म्यांमार का। दूसरा सेम केस था चाइना में हो रहा है ऐसी चीज़ें। वर्किंग ग्रुप ने भी बहुत सारी रिपोर्ट पब्लिश की गई हैं, जैसे उग्यूर, उग्यूर अगर कोई पूछे तो ये मुस्लिम है, ठीक है। चाइना में जो मुस्लिम रहते हैं ना जियांजिंग रीजन में, वही मुस्लिम माइनॉरिटी है, उस पर चाइना बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहा है, राइट। तो यहाँ पर फोर्सफुली उनको किडनैप किया जाता है, तो उसी को बोलते हैं डिसअपेयरेंस होना।
श्रीलंका में भी कुछ दशकों से ऐसा देखने को मिला कि अचानक से लोग गायब हो गए, गायब कर दिए गए और enforcement enforced disappearance become widely known to the world in the 1970s। अब ये कब, जब ये वर्ड इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस मतलब अचानक से लोग गायब कब होने लगे, जब 1970 से 1980 के बीच में अर्जेंटीना में एक वॉर चला, ठीक है, वेयर द अर्जेंटीना, जो अर्जेंटीन की मिलिट्री डिक्टेटरशिप थी, उन्होंने फोर्सफुली डिसअपीयरेंस किया तीस हज़ार अपने खुद के सिटीजन को, while denying that they kidnapped, torture and murdered them, ठीक है। उन्होंने बोला कि हम इसको टॉर्चर नहीं कर रहे हैं, बट फिर भी इनको बहुत लोगों को अगवा कर लिया गया। तो इसके बेसिस पर यूनाइटेड नेशन ने सोचा, ह्यूमन राइट, यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन राइट कमीशन ने सोचा कि हम एक वर्किंग ग्रुप इस्टेब्लिश करते हैं। तो 1980 में वर्किंग ग्रुप इस्टेब्लिश किया गया और इसका मेजर काम यही था कि यार कहीं ह्यूमन राइट वायलेशन, मतलब किसी को अगवा करना आर्बिट्रेरी, वो ह्यूमन राइट वायलेशन ही तो है, है ना। तो United Nation Commission on Human Right के बेसिस पर 1980 में इस्टेब्लिश किया गया इस वर्किंग ग्रुप को, ये चीज़ याद रखना। तो बस ये वही चेक करता है। एक इन्फोर्स डिसअपीयरेंस किसे आप कहोगे, ठीक है, जहाँ पर लिबर्टी आपसे छीन ली जाए, जहाँ लोगों को अरेस्ट कर लिया जाए, डिटेन कर लिया जाए, किडनैप कर लिया जाए, ठीक है। दूसरा, specially occur in the context of state continuous refusal to take relevant action, राज्य सरकार उसमें रेलिवेंट एक्शन नहीं ले रही है अगर किसी को अगवा कर लिया गया है तो, ठीक है। उसी के चलते हुए United Nation Human Right Commission ने ये बनाया ताकि उनको प्रोटेक्ट कर सके, उनका पूरा एम यही रहता है, ठीक है। और इस पर पता कैसे चलता है, वही है कि यार जहाँ म्यांमार चल रहा ना, वहाँ के बहुत सारे लोग वर्किंग ग्रुप में पिटीशन डाल देते हैं कि हमारी फैमिली के इतने लोग मिसिंग हैं। ओके, आई थिंक अब आपको ये समझ में आ गया होगा। देखो जैसे यहाँ पर ये चल रहा है, my father where is he question mark, मतलब डिसअपियर हो चुके हैं, उनको किडनैप किया गया है, राइट। इसको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, क्या नोट्स बनाने हैं, बिल्कुल भी नहीं। वही है टाइप ऑफ डायग्नोसिस है, शुगर कैसे कंट्रोल करना है, ब्लड ग्लूकोज क्या है, बिल्कुल भी ये आपको नहीं पढ़ना है। ना सबसे बड़ा अभी जो क्राइसिस चल रहा है यार मेडिकल एजुकेशन के बेसिस पर, इंडिया का हेल्थ सिस्टम पूरी तरह फेलियर हमें देखने को मिला, तभी तो कोविड के केसेस इतने हैं। और सबसे बड़ा चैलेंज है ह्यूमन रिसोर्सेज नहीं है, हेल्थ वर्कर्स की शॉर्टेज है, डॉक्टर्स नहीं है, ठीक है, नॉर्दर्न स्टेट में तो बिल्कुल भी नहीं है। तो उसके चलते हुए हमें क्या करना चाहिए, नीति आयोग ने हालांकि बहुत सारे प्रपोजल दिए और 150 एमबीबीएस सीट के बेसिस पर और ज़्यादा बढ़ा दी गई, ठीक है, बेड्स को बढ़ा दिया गया, बट क्या ये काफ़ी है? नहीं। लॉन्ग टर्म के बेसिस पर अभी जो क्राइसिस है इसको अपॉर्चुनिटी में बदलना है तो हमें कहीं ना कहीं मेडिकल एजुकेशन पर बहुत अच्छा काम करना पड़ेगा, उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। अभी सिर्फ एक परसेंट जी डी पी हम खर्च करते हैं, उसको बढ़ाना चाहिए। दूसरा, हमें नए नए मेडिकल कॉलेजेस इस्टेब्लिश करने चाहिए। गवर्नमेंट को स्टूडेंट को इंक्रीज़ करना चाहिए कि आप मेडिकल कॉलेजेस पे ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन लें। Besides it must allocate adequate financial resources to strengthen the overall capacity of existing medical colleges, उन सबको बढ़ाना चाहिए। तो आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा मेडिकल एजुकेशन क्यों ज़रूरी है।
सिविल सर्विसेज ने प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन 10 अक्टूबर को किया है। आ, बंगाल के फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होनी चाहिए। ऐसा क्यों? कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन आ रही है, इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा हिट कर सकती है। तो वेस्ट बंगाल के फाइनेंस मिनिस्टर अमित मित्रा जी ने बोला है कि यार union finance minister Nirmala Sitharaman ji से काउंसिल पिछले वर्ष अक्टूबर से नहीं मिली है तो अभी उसको मिलना चाहिए। पिछले वर्ष में भी इंडिया का प्रोजेक्शन कम देखने को मिला था, अब तो कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव शुरू हो चुकी है, लॉकडाउन शुरू हो चुका है, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि इकोनॉमी को लॉस होगा। तो इसके बेसिस पर हमें जीएसटी मीटिंग करनी ही चाहिए। जीएसटी अगर रेवेन्यू अगर आप देखोगे कि हर एक राज्य सरकार का 50% तक उसका रेवेन्यू शेयर होता है, तो हर एक राज्य को चिंता करनी चाहिए। एक्चुअल में जीएसटी काउंसिल है क्या, जिसमें अलग-अलग राज्यों के फाइनेंस मिनिस्टर बोल रहे हैं कि ये मीटिंग होनी चाहिए। Now GST goods and services जो टैक्स है उसकी एक काउंसिल होती है, उसका एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो जीएसटी काउंसिल क्या एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? Yes, under article 279 A capital A के अंदर काम करती है। कैपिटल ए का मतलब जब किसी आर्टिकल को बाद में डाला गया हो, पहले संविधान में नहीं था बट बाद में डाला गया हो, तो उसमें कैपिटल ए कैपिटल बी ये आता है, ठीक है, अलग अलग प्रोविजन। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये अंडर आर्टिकल 279 ए, तो यही रिकमेंडेशन देती है, ठीक है। जीएसटी काउंसिल ही रिकमेंडेशन देती है कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट के बेसिस पर गुड्स एंड सर्विसेज किस तरह से काम करना चाहिए। ये इंट्रोड्यूस किया गया था एक सौ एकवें अमेंडमेंट एक्ट 2016 में। जीएसटी काउंसिल को चेयर करते हैं यूनियन की फाइनेंस मिनिस्टर अभी निर्मला सीतारमन जी हैं, और स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर भी इसके इंचार्ज रहते हैं। ये फेडरल बॉडी मानी जाती है, मतलब सेंटर और स्टेट दोनों मिलके काम करती है, और सभी जो डिसीजन होते हैं वो सेंटर और स्टेट मिलके काम आ, करती है, जिसमें थ्री फोर्थ जो वेटेज होता है, मतलब थ्री फोर्थ से कम आ, अगर मिलती हैं ये मीटिंग, राज्य सरकार आई केंद्र सरकार आई, तो थ्री फोर्थ से कम नहीं होनी चाहिए मेजोरिटी, ठीक है। आ, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का बोलूँ इसका वेटेज रहता है वन थर्ड और राज्य सरकार का वेटेज होता है टू थर्ड, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। टू थर्ड राज्य सरकार का स्टे परसेंटेज होता है वोटिंग का, सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है वन थर्ड, ये भी प्रीलिम्स के लिए याद रखना, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे ने तो ये बोला GST council for its cooperative federalism technology which brings together centre and state can apply to many other policy reforms. GST council दूसरे उसमें भी काम कर सकता है क्योंकि सेंटर और स्टेट मिल के काम करती है और कोई एक दूसरे पर डोमिनेंस नहीं दिखा सकती क्योंकि दोनों का शेयर रहता है, वन थर्ड सेंटर का, स्टेट का टू थर्ड। नाउ नेक्स्ट है, कुछ तीन लाख केसेस देखने को मिले और सैंतीस सौ लोगों की डेथ हुई। मैं डेली के बेसिस पर आपको अपडेट करता हूँ। वर्ल्ड लेवल पे इजराइल पैलेस्टाइन की फाइट चलती रह रही है, ये क्या है वही बताऊंगा। मालदीव से में भी अटैक हुआ था तो वो अभी जर्मनी गए हैं ट्रीटमेंट के लिए।
बिडन ये बोलते हैं कि इसराइल जो पैलेस्टाइन में वायलेंस है वो कम होना चाहिए। Riyadh frees bin Laden, patriarch, monks in Myanmar split on anti junta movement, ठीक है। ये पूरा वर्ल्ड लेवल पे और कुछ काम का है क्या नहीं, इसराइल और पैलेस्टाइन ये पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है। इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ बिजनेस न्यूज़ में ये है कि इन्फोटेक इंडस्ट्री जो नैस्कॉम है उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी से बोला कि जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के कुछ नॉर्म्स हैं वो टेम्प्रेरी रिलैक्स कर दीजिए ताकि हम कोविड रिलीफ चाहे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उसमें रिलीफ मिले। एक्चुअल में ये एफ सी आर ए है क्या, ये नॉर्म होते क्या हैं, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के नॉर्म्स हैं क्या। सबसे पहले मैं आपको एफ सी आर ए बताता हूँ। फूड कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 में ये आ, कानून आया था, ठीक है। क्या होता ना, कभी कभी सपोज मान के चलो आप फ्यूचर में काम कर रहे हो कि मुझे एन जी ओ खोलनी है, अब आपको लगता है यार मेरे पास उतने यहाँ पर फंडिंग नहीं है, मुझे फंडिंग चाहिए फ़ॉरेन से। तो अगर फॉरेन फंडिंग चाहिए होती है तो हर एक एनजीओ को एफ सी आर ए में रजिस्टर करना पड़ता है, जो कि इम्प्लीमेंट करती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। ये चीज़ याद रखना। इस एक्ट के अंदर organisation required to register themselves every five year, हर पाँच साल में रजिस्टर आपको रिन्यू करना पड़ता है। 2010 का एक्ट है और जब आपने इस पर आप रेगुलेट करोगे, अप्रूवल मिल जाएगी आपको, तभी आप फॉरेन फंडिंग मतलब यूएसए की कंपनी या यूएसए का कोई बिजनेसमैन तभी आपकी एनजीओ को पैसे दे सकता है, नहीं तो नहीं दे पाएगा। Since the act is internal security legislation, इसलिए ये होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है तो और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर नहीं आता, ठीक है। अब आपको यार इंटरनल सिक्योरिटी लेजिस्लेशन का कैसे हो गया ये एक्ट, मैं कहूँगा देखो होम मिनिस्ट्री के अंदर ही क्यों आता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर क्यों नहीं आता। फॉरेन कंट्रीब्यूशन है तो यार आपको लगना चाहिए पैसे आ रहे हैं तो आरबीआई को कंट्रोल करना चाहिए यार, बट ये इंटरनल मामला है। कैसे, कभी कभी क्या होता है ना, कोई एनजीओ खोलता है और पाकिस्तान से फंडिंग आती है उस एनजीओ की, सोचो, और वो एनजीओ फिर उसी पैसे का यहाँ पर बॉम्ब वेपन उस बनाने में काम कर देता है वो, ठीक है। तो आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा। और लास्ट में कहूँगा इसराइल पैलेस्टाइन क्या था, कुछ मैं दिखाता हूँ। पहला, यहाँ अरब लोग रहते थे, धीरे धीरे जब इसराइल ने वॉर जीती, छः दिन की वॉर हुई थी 1967 में, तो इसराइल की फोर्सेज ने सभी अरब को जॉर्डन, इजिप्ट, यहाँ से गोलन हाइट, ठीक है, वेस्ट बैंक, यहाँ से गाजा स्ट्रिप, ये पूरा छीन लिया था। अब यहाँ पर 1975 में पैलेस्टाइन को भी रिकॉग्नाइज़ किया और इसराइल भी रहने लगी। तो ये पैलेस्टाइनी लोग हैं यहाँ पर, ठीक है, ये इसराइल है। कुछ लोग इसराइल को, इसराइल एक कंट्री है, कुछ लोग पैलेस्टाइन को कंट्री ही नहीं मानते, बोलते हैं कि इसराइल का ही पार्ट है, ठीक है। और यूएसए इसराइल को सपोर्ट करता है कभी-कभी कि उसकी सिटी जो है जेरूसलम है, ठीक है। तो इसराइल और पैलेस्टाइन का ये युद्ध था कि अरब कंट्रीज़ को पहले हराया गया, इसलिए ये डिस्प्यूट चलता रहता है। दूसरा डिस्प्यूट क्या है, एक और चीज़ बता देता हूँ। दूसरा डिस्प्यूट ये है कि इसराइल और पैलेस्टाइन, यहाँ पैलेस्टाइन लोग कहाँ पर रहते हैं ये बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ ये गाजा पट्टी में, वेस्ट बैंक में, गोलन हाइट्स में, और दोनों ही इसराइल और पैलेस्टाइन दोनों ही देश जेरूसलम के लिए लड़ते हैं, धार्मिक सिटी है वो मानते हैं, ठीक है। तो आई थिंक अब आपको मैं सभी बता चुका हूँ डिस्प्यूट क्यों होते हैं, टेरिटोरियल डिस्प्यूट, लड़ क्यों रहे हैं, सिर्फ टेरिटरी के लिए, ठीक है, ज़मीन के लिए आप सोच सकते हो। फिर एक और न्यूज़ है ट्रिप्स। चलिए आपको बताइए ट्रिप्स से रिलेटेड जो भी है। अब मैं ये पाँच छः दिन लगातार करा चुका हूँ, पाँच छः दिन इस पर एक आंसर राइटिंग भी हो चुकी है। अब कहेंगे आंसर राइटिंग कहाँ हुई है सर, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो आठ मई को आंसर राइटिंग कराई थी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को वेब ऑफ करना चाहिए, कॉमेंट करो, डेढ़ सौ शब्दों में लिखना था और सभी लोग ने ये लिखा भी है और इसके आंसर राइटिंग pr publication भी दे दी गई है, ठीक है। तो जिसको जितना पता है वो कमेंट बॉक्स में लिखो, नहीं तो पिछले अगर चार पाँच दिन की वीडियो आप लगातार देख रहे हो तो आपको ट्रिप से पता होगा। ना यहाँ तक देख लिया, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अच्छा लगता है जब सभी लोग अप्रिशिएट करते हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में भी लिखिए। चलिए बताते हैं sir. And sir I also like thank mister Himanshu. Yes mister Himanshu हमारे पहले से भी यूज़र जुड़े हैं, बिल्कुल हम भी उनको थैंक करेंगे। Uh, सर आपका समझाने का तरीका बहुत बेस्ट है और हिंदी माध्यम का छात्र हूँ, uh, जो शब्द अंग्रेजी के हैं, बिल्कुल यार मिस्टर रंजीत आपको बताएंगे, ये हमने अभी कमेंट पढ़ा, अगर कोई ऐसा कल से हम इसका बताते हैं, ठीक है। कोई अंग्रेजी का शब्द है तो उसको हिंदी में। Thanks for mapping my favourite teacher, good morning sir, good morning sir, please tell me the G S two polity Laxmikant is enough for static portion. Yes, governance के लिए अलग से पार्ट होगा, ठीक है, पॉलिटी के लिए सही है, गवर्नेंस के लिए अलग से होने चाहिए। सर एथिक्स की केस स्टडी बिल्कुल ईशानी मेहरा संडे को हम करेंगे, सैटरडे को करेंगे। Sir please discuss about NCRB. NCRB mister Ravi Mishra आपके ही कहने पर एनसीआरबी हमने डिटेल में कराई। सर जब जुडिशरी का काम है कि आपको जज करना है कि आप क्रिमिनल हो या नहीं, तो इसमें पुलिस इतने दिन तक कस्टडी में, देखो मिस्टर विनय एक इसके पीछे ये भी रीज़न है ना कि जुडिशरी के पास ऑलरेडी यार इतने पेंडिंग केसेज हैं कि हर जगह पर ले जाया नहीं जाता, इसलिए अलग अलग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी बनाए जाते हैं। ट्राई ये किया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का ट्रायल हो, बट फिर भी देखो सिक्सटी सेवन परसेंट है क्योंकि पेंडिंग केसेज हैं, ये एक रीज़न है इसमें। सर पैलेस्टाइन एक अलग कंट्री है, तो आपके ही कहने पर मिस्टर सौरभ बताया। पैलेस्टाइन देखो दो कंट्री हैं वैसे, इसराइल और पैलेस्टाइन, ठीक है। पैलेस्टाइन की ऑटोनॉमी 1975 में यूनाइटेड नेशन ने भी रिकॉग्नाइज की थी, बट आप आपको पता है पहले पैलेस्टाइनी लोग रहते थे, फिर पैलेस्टाइनी का एरिया कम हो गया, इसराइल का ज़्यादा हो गया, दोनों अलग हैं, ठीक है। बट पैलेस्टाइन का जो आधे से ज़्यादा है वो इसराइल की फोर्सफुली सीज करते रहती है। सर अपने देश में आयरन डोम जैसा कोई टेक्निक है क्या आर्मी के पास? देखिए iron mister Vinay iron dome की जैसी टेक्निक नहीं है, क्योंकि अगर मैं बारे में बात करूं जैसे आयरन डोम क्या है ना, इसराइल का जो गाजा पट्टी से आते हैं वो बम बहुत छोटे से होते हैं, बोलते हैं ना जिसको फुस्की बम बोलते हैं कि हज़ार हज़ार रुपए के आ जाएंगे वो, तो आयरन डोम उनका टारगेट करता है। उसकी अगर बात करोगे ना, सिर्फ आ, कुछ सत्तर मील तक है आई थिंक, या सत्तर किलोमीटर तक है उसकी रेंज, जो कि सत्तर मील तक है, बहुत कम है, ठीक है। भारत में तो इतने ऐसे रॉकेट आते ही नहीं है ना, चाइना से और पाकिस्तान से आएंगे तो बहुत हैवी आएंगे, तो आयरन डोम उतना ज़्यादा उसको हम हमको इसराइल ने ऑफर भी किया था कि आयरन डोम हमसे ले लो, ठीक है, बट अभी हमने रिजेक्ट कर दिया था आ, क्योंकि चाइना और अगर पाकिस्तान से आएंगे तो हैवी रॉकेट आएंगे थोड़े से, गाजा स्ट्रिप हमास के ऐसे फुस्की बम नहीं आएंगे, ठीक है, तो हम बनाएंगे तो तगड़ा ही बनाएंगे। थैंक यू संगति। जसविंदर कौर कहते हैं सर पॉलिटी के नेक्स्ट चैप्टर, बिल्कुल मैं ये सोच ही रहा हूँ, बट अभी यार साइंस एंड टेक्नोलॉजी और Disaster Management में करवा देता हूँ जल्दी जल्दी, ठीक है। हाउ टू कवर वो मैं करवाऊँगा। हिमांशु जी ने बता दिया है पूरा, रिप्लाई देख लेते हैं इनका क्या है। एंड किलो बेल ऑल्सो, ठीक है। सर रेमडेसिविर को लोग ब्लैक मार्केटिंग क्यों कर रहे हैं, जबकि रेमडेसिविर को इबोला के लिए बनाया गया था और डॉक्टर्स भी बोल रहे हैं कि रेमडेसिविर वर्क नहीं कर रही है, इससे बेहतर दस रुपये वर्क कर रही है, तो फिर गवर्नमेंट को न्यूज़पेपर के थ्रू पब्लिक को बनाना चाहिए इससे बात को। मिस्टर गौरव मौर्य ये है कि एक्चुअल में रेमडेसिविर इबोला के लिए तो बनाई गई है, बट जो आ, हमारा वायरस एंटर करता है ना हमारी बॉडी में, तो जैसे ही एंटर करता है अपनी जेनेटिक मटेरियल को रेप्लिकेट करना शुरू करता है, तो जितना ज़्यादा रेप्लिकेशन रेट होगा ना उतना वायरस इम्पैक्ट करेगा। तो एक्चुअल में उतना ज़्यादा उसके लिए इफेक्टिव नहीं है, बट जो वायरस रेप्लिकेट करता है ना, अपने मल्टीपल कॉपीज़ बनाता है, तो उस कॉपी को बनने में रोकने में मदद करता है, क्योंकि जितना देर में वो कॉपी करेगा उतना कम इन्फेक्शन होगा, लंग उतना कम डैमेज होगा, उतनी देर में डेथ होगी। You are best sir, thank you Reet sir. From where data pack और internet comes in our mobile phone, I am so confuse. See when our mobile is recharge have data pack. ठीक है, कि आपका कहना है कि आप डाटा पैक अपना मोबाइल uh, में 149 या कितने का रिचार्ज करते हो, तो हम डाटा यूज़ कैसे कर पाते हैं? आई थिंक आपका क्वेश्चन ये है जितना मैं समझ पा रहा हूँ। बहुत सिंपल है यार, आपने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर नाम सुने होंगे, टीएसपी, एयरटेल है, जियो है। अब इनके क्या होते हैं ना, अगर आप ओशियन में देखोगे, पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड देखोगे, आपके जो है जो फाइबर केबल के नेटवर्क घूमे रहते हैं। अब सपोज मान के चलो आपके एरिया में एयरटेल ने अपना नेटवर्क बनाया है, तो वो एक टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है। अब वो क्या कर रहा है, उसकी फाइबर केबल्स की तारें जो हैं आपके एरिया तक फैली हुई हैं। अब उस फाइबर केबल्स के नेट को यूज़ करने के लिए, ठीक है, उस फाइबर केबल के नेट को यूज़ करने के लिए वो आपसे कुछ पैसे चार्ज करते हैं, ठीक है। आप जैसे ही पैसे चार्ज करोगे वो फाइबर केबल की कनेक्टिविटी आपको दे देंगे, सिंपल सी बात है। फिर आप उसके फाइबर केबल का यूज़ कर पाओगे। वो आपका नंबर रजिस्टर कर लेंगे और वो अपने डाटा में देखेंगे कि हाँ इस नंबर ने 149 का रिचार्ज किया है, फाइबर केबल का जो कनेक्शन है वो आप तक आ जाएगा। सिंपल सा मेथड है यार, कुछ है ही नहीं और दूसरा, ठीक है।
Sir please provide the PDF of the newspaper. Miss Priyanka, ये आपको सिर्फ uh, जो है पेड ग्रुप में मिलता है हाईलाइटेड वर्जन। सर ये एजुकेशनल ऐप्स हमारी प्राइवेसी का मिसयूज़ कैसे कर सकते हैं? मिस्टर विनय, बहुत सिंपल है यार, अगर आप कोई ऐप यूज़ कर रहे हो, अगर आप उनसे वीडियो लेक्चर कर रहे हो तो आपका फेस भी तो दिख रहा है ना। दूसरा, आप अपनी आ, आ, जो है चीज़ें डाल रहे हो, डिटेल्स डाल रहे हो, तो फेस एक्सप्रेशन यही डाटा होता है और इसी का यूज़ करती हैं, उसी को कैप्चर, ये सब चीज़ें कैप्चर हो रही हैं, ठीक है, एक तरह से उनके फिजिकल डाटा में स्टोर हो रही हैं, फिर इसी को बेचा जाता है और ये हमारी प्राइवेसी का वायलेशन है। वीडियो बड़ी होती जा रही है रोज़, कभी-कभी हमारे एस्पिरेंट ये कहते हैं कि वीडियो छोटी हो रही है, फिर कभी बड़ी हो जा रही है, कह रहे हैं, ठीक है, इसके बारे में सब लोग बताओ कॉमेंट में, ठीक है, वीडियो इतने ठीक है या जितना समझ में आ रहा उतना ठीक है। इकोनॉमिक हिटमैन क्या है सर? ये हमने देखे मिस्टर केदार धुमली जी, आप उसमें देखिए pankaj sir IAS academy search कीजिए, उसमें हमारे छः वीडियो लेक्चर हैं फ्री में, उस पर हमने एक्सप्लेन किया है। आ, सर जूइस कै, कैसा रिलीजन और ये किसको वर्शिप करते हैं, ठीक है, देखिए वर्शिप करने के बारे में बात नहीं है। जूइस देखो, एक होता है अरब, ये मुस्लिम कम्युनिटी है, वैसे ही जूइस कम्युनिटी होती है, ठीक है, जूइस कम्युनिटी होती है जैसे मुस्लिम कम्युनिटी के अलग, मतलब अरब जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी है जनरली, जो अरबियंस थे ना, इजरायली जो है ज्यूज धर्म को फॉलो करते हैं, तो ये ज्यूज है। टू डीऑक्सी, ये अच्छा आंसर है। आज की इस वीडियो में इतना ही। आज का जो एंड कोड रखते हैं आ, वो रखते हैं स्पीकर, ठीक है, चलिए थैंक यू।